ओह, बड़ा मजा आ रहा है।
चले ना क्लैमजी, खड़ा किया धक्का देने मेरे को।
ठीक है ब्रेनी, अभी देता हूँ।
झूले को धक्का देने बोला थे, मेरे को दे दिए। अगली बार तू बैठ झूले पे, फिर मैं देता तेरे को धक्का।
ओ सुन हैप्टी, जरा पीछे से धक्का देगा?
हाँ क्यों नहीं ग्रीडी।
ओ ग्रीडी, तुम्हें चोट तो नहीं लगी?
ओए
ये तो ठीक है, लेकिन हमारा झूला तो गया।
और रस्सी पुरानी थी तो क्या करूं?
रस्सी ठीक है, तू मोटा हो गया है।
दोस्तों मैं भी आ रहा हूँ।
ये क्या किया? मैं खुद को देख भी नहीं सकता।
ओ बहू, पानी की एक बूंद तक नहीं बची।
हम इस कीचड़ में कैसे तैरेंगे?
मुझे कीचड़ पसंद है। ये कितना कितना चिकना है। ओह हाय मक्खी, कीचड़ में नहाना है।
ग्रीडी, अगर तुझे हमारे साथ रहना है तो अपना वजन कम कर।
अब मैंने जानबूझकर थोड़ी किया है, वो तो मैं।
तुम्हें अपना खाना कम करना पड़ेगा ग्रीडी।
हाँ। बिल्कुल नहीं पापा, पापा सुनिए पापा।
ओ ग्रीडी, ओ क्या हुआ?
वो सब कहते हैं मैं बहुत मोटा हो गया हूँ।
ओ बच्चे, तू जरा आराम से बैठ जा और मुझे पूरी बात बता।
देख लिया ना पापा, कितना मोटा हो गया है।
इसने हमारा झूला तोड़ दिया
और स्विमिंग पूल बर्बाद कर दिया।
ओए अब तुम सब जाओ, मैं देखता हूँ ग्रीडी की प्रॉब्लम आखिर है क्या।
आपको उसका खाना बंद करना होगा पापा।
तराजू झूठ नहीं बोलता ग्रीडी, तेरा वजन वाकई बढ़ गया है।
हम वजन बढ़ने से थोड़ी ना कुछ होता है पापा।
और नहीं ग्रीडी, ज्यादा खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
मगर मगर
और कोई मगर नहीं, कल से तू कम खाना खाएगा और कसरत करेगा। आज और इसी वक्त से तेरे केक्स, तेरे क्रीम बिस्किट्स, लड्डू, जलेबी सब बंद।
ठीक है पापा, देखता हूँ मेरा खाना कैसे बंद होता है।
ओ तू इधर आ ग्रीडी। हम्म हम्म हम्म
हम्म डाइटिंग कौन करता है डाइटिंग?
तैयार हो जा ग्रीडी, अब उठ जा और कर दे शुरू। जल्दी कर ग्रीडी, सुबह जल्दी उठना चाहिए और तगड़ा नाश्ता करना चाहिए। मैंने कहा तगड़ा नाश्ता।
ओए, ये तू क्या कर रहा है?
पापा का ऑर्डर है कि मैं तेरे खाने पीने का ख्याल रखूं और इन्हें तू हाथ नहीं लगाएगा। मैं यही करने आया हूँ। ये ले ग्रीडी, ये है तगड़ा नाश्ता।
मैं दुनिया छोड़ सकता हूँ पर इसे नहीं छोड़ सकता।
एक हो गया, अब बस कर सकता हूँ एफ डी।
एक?
ओ मेरा मतलब आधा हो गया था।
चुपचाप करता रहे ग्रीडी, पापा ने मुझे तेरा एक्सरसाइज इंस्ट्रक्टर बनाया है। मैं तुझे शेप में ला कर रहूंगा, चाहे चाहे मेरी कमर ही क्यों ना टूट जाए।
ओए खाने में क्या बना है ट्रैकर? बड़ी भूख लगी है।
पालक का सूप, सलाद के पत्ते और दाल का पानी, कितना टेस्टी होगा ना।
हम्म, बुरा नहीं है। अच्छा मीठे में क्या है?
पालक का सूप, सलाद के पत्ते और दाल का पानी।
मीठा मेरे पास है। ओ नो, मेरे केक कौन ले गया? मेरे क्रीम बिस्किट्स भी गायब हैं, मेरी पेस्ट्रीज भी। अब मैं क्या करूंगा? ओह, वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं मीठा ना खाऊं। जो कुछ आज खा सको उसे खाना कल पर नहीं छोड़ना चाहिए।
ओ फसल अच्छी तरह से काटना बच्चों। हम्म, अजीब बात है, कल तक तो ये गोदाम पूरा भरा हुआ था।
गुड मॉर्निंग पापा।
ओह गुड मॉर्निंग ग्रीडी, तुम्हारी डाइटिंग कैसे चल रही है?
बहुत बढ़िया चल रही है पापा, बहुत बढ़िया चल रही है।
हम्म।
अपने दोनों कान खुले रख एज़रियल और अपनी आंखें फाड़ कर देख। हम्म, स्मर्फ बेर।
एक्सरसाइज करने के बाद काम करना कितना अच्छा लगता है ना ग्रीडी?
ओ हाँ,
पापा हमेशा कहती है कि एक अच्छे शरीर में अच्छे दिमाग का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि
तूने कुछ सुना क्या? ये शोर तो Smurfs का लगता है। हाँ।
सौ किलो की ग्रीडी उठ मेरे ऊपर से जल्दी।
आ, लगता है दो सौ किलो का है। तेरा वजन तो जरा भी कम नहीं हुआ ग्रीडी।
ओ, अब हाँ, ओ मैंने चीटिंग की है।
ओह ग्रीडी,
तू बड़ी मुसीबत में ग्रीडी, जब पापा को पता चलेगी तो तेरी जम के पिटाई करेगी।
गंदे बदबूदार स्मर्फो, इस बार तुम मुझसे बचकर नहीं जाएंगे।
ग्रीडी और तेज भाग।
ओए, ओए, कोशिश कोशिश कर रहा हूँ, ओए, कोशिश कर रहा हूँ।
हाँ, चलो कम से कम एक स्मर्फ तो हाथ लग ही गया एज़रियल।
और ग्रीडी सबसे पीछे रह गया और उस बुरे गार्गामेल ने उसे पकड़ लिया।
मैंने उसे शेप में लाने की कितनी कोशिश की थी।
और मुझे लगा कि वो गाजर मूली का सलाद खा रहा था।
ओ बच्चों, ग्रीडी ने तुम सबको बेवकूफ बनाया है।
ओ पापा, हमें क्या करना चाहिए?
हमें ग्रीडी को बचाना ही होगा, लेकिन मुझे अपनी लैब से कुछ चीजें लेनी हैं।
अगर वो पेड़ ना होता तो मैं एक नन्हे Smurf की जगह उनकी दावत उड़ा रहा होता। हम्म, लेकिन अगर मैं इस लालची नन्हे Smurf को मीठा खिलाकर मोटा कर दूं तो शायद मेरी दावत का इंतजाम भी हो जाएगा। <laughs> आखिर फांसी वाले कैदी की भी आखिरी इच्छा पूरी की जाती है। <laughs>
पापा मुझे बचाने के लिए जरूर आएंगे। उनके आने से पहले मैं सारी मिठाइयाँ खत्म कर देता हूँ।
और ले।
बढ़िया। बचाओ।
वाह वाह, तू तो बड़ा मोटा हो गया रे। अब खाने की बारी मेरी होइंग।
जल्दी आइए पापा।
वहाँ इतना सन्नाटा क्यों है?
हाँ, कुछ ज्यादा ही सन्नाटा है।
ओ पापा, कहीं उस बुरे गार्गामेल ने ग्रीडी को। ओ बूहू।
हाँ, यहाँ तो कोई नहीं है।
तुम बताओ ट्रैकर।
हम्म, मुझे गंध तो आ रही है। गाजर, मूली, सरसों का साग, लगता है सूप बन रहा है। उस तरफ।
सूप? ओह नो, बेचारा ग्रीडी।
जल्दी करो, एक पल भी नहीं गंवा सकते। गंध के पीछे जाओ ट्रैकर।
हम्म, बस थोड़ी देर और है एज़रियल, अब सबसे टेस्टी चीज पड़ेगी।
बचाओ, ओ बचाओ पापा।
अबे चुप करनी ले चूजे, यहाँ पर तुझे बचाने के लिए कोई नहीं आएगा।
ओह, हम बिल्कुल सही वक्त पर पहुँचे हैं।
ग्रीडी को अब नानी याद आ रही होगी।
बच्चों, थोड़ी देर के लिए हम गार्गेमल के खाने का स्वाद बदल देंगे। हाँ।
अब मैं Smurf को उबालूंगा, उसकी Smurf करी बनाऊंगा। ओ गाजर, गाजर मुझे बहुत अच्छी लगती है, और आलू और मूली।
उसे बड़े जोरों की भूख लगी है, लेकिन सिर्फ सब्जियों के लिए।
तो फिर देर किस बात की?
भाग जा सिल्ली बिल्ली, ये आलू सिर्फ मेरे हैं।
पापा, आपको देखकर मेरी जान में जान आ गई।
मैं कहता हूँ वापस कर, ये हमारी आखिरी गाजर है।
ओ, जल्दी करो बच्चों, जल्दी करो, मैंने गार्गेमल पर थोड़ी देर के लिए जादू किया है।
छोड़ दे एज़रियल, वरना मैं तेरी चमड़ी का कालीन बना दूंगा। ओ, ये, ये मैं सब्जियां क्यों ईटिंग?
भागो, वो जादू तो वक्त से पहले ही खत्म हो गया।
मुझे जो चाहिए वो ये है, मोटा ताजा Smurf. हाँ, लेकिन कहाँ गया वो Smurf? भाग गया। हमें उसे ढूंढना होगा एज़रियल, जोरों की भूख लगी है। हाँ, वो देख एज़रियल, बहुत सारे Smurfs.
गार्गामेल!
भागो और तेज भागो।
ओह, वो खूसट गार्गामेल हमें पकड़ कर ही रहेगा।
पापा मेरे पास एक आइडिया है।
वो क्या है?
बोलिए मुझे।
हाँ, कहाँ चले गए वो? हाँ, अब कहाँ जाएंगे वो एज़रियल? इस बार तू मुझसे नहीं बचेंगे सड़े हुए Smurf.
तू जिंदगी भर मेरा पीछा करता रहेगा ना, तब भी मुझे पकड़ नहीं पाएगा बूढ़े खूसट जादूगर।
हाँ, मैं तुझे नहीं पकड़ सकता, तो फिर ये देख। तेरी खोपड़ी में उल्लू ने अंडा दिया था क्या? मैं तेरा वो हाल।
भागो।
एक दिन एज़रियल, एक दिन मैं उन्हें जरूर हरा दूंगा।
ओ, इस बार की फसल बहुत अच्छी रही बच्चों, हमारी टोकरियां फलों से लद गई हैं।
और मुझे बड़ा हल्का लग रहा है, सचमुच बड़ा अच्छा लग रहा है।
तेरा मतलब तुझे इन टेस्टी पेस्ट्री केक्स और गुलाब जामुन की याद नहीं आई क्या?
आई तो थी, लेकिन अब मोटा होने की याद नहीं आती।
<laughs> तेरे लिए सरप्राइज है ग्रीडी।
ओह, ये तो बड़ा ही अच्छा सरप्राइज है, Smurf berry cream cake.
Oh thank you, तू इसे अपने पास ही रख ले, मैंने सबक सीख लिया है। अरे वो देख, एक बर्ड ऑफ पैराडाइज आसमान में।
कहाँ है?
क्या बात कर रहा है?
मुझे तो
कहाँ है?
ओ, मुझे भी नहीं दिखाई दिया।
<laughs>